आउज बिल्लाहि मैंने श्यत्वान दौचीम बिसमिल्लाहितौ अख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुफिन दवा और आप लोग देख रहे हैं 24R7 टीचर्व ऑनलाइन दोस्तों हमारी असंब्ली लेंग्विज प्रोग्रामिंग की क्लास चल रही है और आज उस सीरीज का हमारा आठवां लेक्चर है दोस्तों जो हमारी पिछली साथ क्लासिस गुजरी हैं हमने उसमें असंब्ली लेंग्विज प्रोग्रामिंग की जो बेसिक्स हैं उनको सीखा है दोस्तों अब वो वक्त आ गया है कि हम अपना असंब्ली लेंग्विज प्रोग्र लिखेंगे वो हमने पिछली क्लाफ में भी लिखा था लेकिन हमने अपने जो इन्वार्मेंट फैट किये थे जिसमें नेफिम और एम यू एट वीडो एट फिक्स था इमिलेटर उफ के अंदर उफ को रन करके भी आप लोगों को दिखाऊंगा तो चलिए दोफ्तों हम आज की क्लाफ शुरू करने पहले ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लाफ के अंदर क्या उसके साथ ही हम लोगोंने डिफर्प या यह सेक्मेंट इखे थे जिसमें मॉडल सेमев्य था स्थफर्वंट को यह सैग्मेंट था एंज के लिए लिए दॉस तो यहां तक तो थी हमारे पिछली क्लास आज की क्लास में हम लोग बात करते हैं अपने फर्स्ट प्रोग्राम की और हमने पिछली साथ क्लासिव के अंदर जो प्रोग्राम स्ट्रेक्चर पढ़ा कोमेंट्स पढ़ा फर्विस रूटीन पढ़ा इंटरप्ट पढ़ा उस सारी चीज़ों को यूज करते हुए हम आज का अपना फर्स्ट असंबली लेंग्विज प्रोग्राम लिखेंगे और फिर उस से डिलेटिड मैं आपको एक्सरसाइज भी दूंगा क्यूंकि अब वो वक्ट भी आ गया है कि आपको असंबली लेंग्विज प्रोग्रामिंग स इसक में आज कि ट्रफ बढ़ते हैं दोफ्तों जैसे मैंने आपको पहले बताया कि हम आज की कि लाफ के अंदर असंबली लेंग्विज प्रोग्राम लिखने हैं और फर्स्ट प्रोग्राम जो है वो फिक्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है और यह पहले मैं इसको थोड़ा आपको समझा देता हूं यह वही प्रोग्राम है जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर एंड के ऊपर लिखा था और फिर हम अपने उन जो हमारे प्रॉमेंट में लिखा हुआ है एंड रिंग्विज प्रोग्राम टू प्रिंट रॉप्रेटर यी एन सिंगल करेंटर एंड के हम इसके और ये एक तोरीज टैक्टरे यह हमारी फ्टॉरिज ऑस्टैक के लिए हम यूज करें या करें हम इसको define जरूर करेंगे यह मैं आपको अल्रेडी बता चुका हूं डॉट डेटा है यहां पे हम वेरियेबल डेफाइन करेंगे और डॉट कोड आ गया उसके अंदर में प्रोसिजर स्टार्ट हो गया उसके बाद हमारे पाफ मूव डियल है हमने एक डेटा रेजिस्ट की प्रिंट करने के लिए इंट 21 एच यह हमारा इंटरप्ट है कि हम सौफ्ट्वेर को कह रहे हैं कि अभी आप रूख जाओ हम हौडवेर के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं उसके बाद मूव एच कॉमा फॉर फी एच और इंट 21 एच यह हमारी जो कमांड्स हैं दोनों यह हर प्रोग्राम में लिखी जाएंगी to return from the register register से वापस आने के लिए उसके बाद में प्रोसीजर को हमने एंड किया और में को भी एंड किया तो यह दोस्तों हमारा प्रोग्राम है हम चलते हैं अपने प्रोग्राम लिखते हैं सबसे पहले मैं यही प्रोग्राम जो है आपको register के अंदर लिखके दिखाऊंगा तो इस screen को हम off करते हैं और चलते हैं हम desktop पे और desktop पे यह देखें EMU emulator 8086 खड़ा हम इसको open करते हैं और open करने के बाद कुछ ऐसी screen जो है आपको screen के ऊपर जो है वो नजर आएगी तो यहां पर देखें यह हमारी जो screen है यहां पर सबसे पह with integrated assembler variant 4.08 है आपने जो है हमेशा यहां new पे क्लिक करना है और new पे क्लिक करने के बाद com template finger tiny execute table file format pure machine code है इन में फे किसी चीज़ को नहीं छेड़ना आपने by default जो com template के ओपर क्लिक किया हुआ आपने वहीं पर ok कर देना है और आपके फार्मने फिक्रीन के ओपर यह आ जाएग अब मैं जो already code लिखा हुआ उस सारे को कर देता हूं delete और delete करने के बाद हम यहां पे अपना code लिखेंगे और यही इस emulator की खास बात यह है कि इसके अंदर सारी चीज़ें आपको graphically यहां पे देखें हर चीज़ नजर आ रही है इसमें new है open है examples है phase है compile है फिर emulator यह run करने के लिए है calculator भी है converter भी है यह अगर हम calculator पर क्लिक करते हैं तो यहां से हम अपने वह सारे binary और decimal और hexadecimal इसकी option setting वगर एफेट करते हैं और यहां पर एक खास बात यह है emulator के अंदर के आपको किसी जीव का अगर F की code नहीं आता तो आप F की code पर क्लिक करते हो तो आपके सामने F की code की जो screen है वो open हो जाएगी और यहां पर देखे हैं वो पूरे का पूरा table जो है यहां पर आ जाता है हम जो है without wasting time अपने program की तरफ आते हैं और लिखते हैं अपना program जो हमने पढ़ा है हम सबसे पहले commenting का use करेंगे हम लिखेंगे आ एन असंब्ली असंब्ली लेंग्विज प्रोग्राम तो प्रेंट ए ओन फिक्री हम एक सिंगल करेक्टर प्रेंट कर रहे हैं ए फिक्रीन के उपर उसके बाद जो है आपको पता है हम लिखते हैं डॉट मॉडल और फिर हम इसे प्रोग्राम का size small हमने define कर दिया उसके बाद हम .stack लिखते हैं और 100h यह हमारा stack size हो गया उसके बाद हम .data उसके बाद .code लिखते हैं और .code के अंदर हम अपना main जो procedure है उसको start करते हैं उसके बाद हम अपनी command लिखते हैं और end पे जो हम अपना main procedure है उसको end कर लेते हैं main, end और यह हमारा procedure end हो किया और यहां पे देखें हम end main भी कर लेते हैं अब इसके अंदर दोस्तों हमने अपना जो है वो program लिखना है अब यहां पे देखें हमारी first command क्या है आपको बताया था कि आप F की code जो हैं तीन चार जो first वाले हैं वो याद कर लें अगर आपको याद नहीं हैं तो हम emulator का भी use कर सकते हैं लेकिन अभी for the time being मैं इसको inverted command के अंदर यही pass कर रहा हूं उसके बाद हम एक service routine लिखेंगे move a,2 यह आपको पता है कि हमने जब कोई screen के उपर output लेनी हों तो उसके लिए यह service routine यूज करते हैं उसके बाद हम वही int और 21h लिखेंगे यह भी आप लोगों को पता है interrupt है software के लिए और उसके बाद मैंने आपको पताया था कि हमने यह print तो कर लिया अब हम register जो हमने dl और accumulator ah यूज किया है इससे हमने वापिस भी आना है तो उसके लिए हम move और ah,4ch और उसके बाद फिर int 21h और हमने जो program divine recipe बढ़ी थी और जो हमने good practices बनाई थी उनके मताबिक हमने अपना program लिखना है वो फारी की फारी आप लोगों को अवबर याद होनी चाहिए उसके बाद हम लोग जो है यह program हमने लिख लिया है अब हम इस program को compile करेंगे और compile करने के बाद run भी करेंगे तो compile जब हम compile पर click करते हैं तो आपके सामने dot stack 100h not supported यह एक error भी आ गया है अब वो इसको support नहीं कर रहा emulator तो इसको मैं close करता हूँ अब इस यह जो हम emulator use कर रहे हैं इसका फाइदा यह है कि यह आपको screen के उपर जो error आएगा वो भी दिखा देगा और nefem और इसमें फरक यह है कि यह आपको सारी चीज़ें graphically दिखा रहा है जबके nefem जो है वो आपको console base के उपर दिखाएगा मतलब एक black screen होगी और वहाँ पर हमें समझ कुछ नहीं आना तो हम जो है अपना यह जो assembly language का course करेंगे उसके इंदर बहुत सारे lecture जो है वो nefem के उपर होंगे और mostly जो lecture होंगे वो हमारे इसी emulator 8086 के उपर होंगे मैं इसको close करता हूँ close करने के बाद इसको run के उपर click किया यह तब भी वही error दे रहा है तो हम यह जो dot stack dot h है इसके साथ semicolon लगा देते हैं ताके वो इसको जो है as a comment consider करे और इस emulator के button पर दुबारा click करते हैं run पे तो हमारा यह program जो है वो run हो गया अब देखें हमने जो line जो comment है उफ ने उफ को खाली छोड़ दिया है तो उफ ने ये एक code वाली window है जो यहां पे नवर आ रही है उफ ने उफ को जो है वो वहां फे उठाया line number देखें 3 फे अब यहां पर यह जो yellow color की आपको पटी नवर आ रही है वो यहां फे execution शुरू करेगा और हमें बार-बार एक-एक command को जो है वो execute करके दिखाता चला जाएगा यहां पर मैं इसको भी minimize कर देता हूं main window को वापस ले आते हैं और यहां पर देखें मैं इसको थोड़ा वा side पर कर देता हूं यह उपर अलग-अलग windows आ रही है तो हम इसको जो है बारी-बारी step-by-step run करेंगे और फिर screen के उपर देखेंगे कि हमारा यहां फे run के button पर directly भी click कर सकते हैं तब भी हमारा a character जो है वो print होके आ जाएगा हम यहां फे single step run किया यह देखें हमारी यह service routine चली गई और के बाद हमने यह फिर एक single step किया फिर एक single step किया तो इस तरीके से जब हमारे सारे single step पूरे हो जाएंगे तो हमारे सामने एक black screen आएगी और black screen के उपर जो जो हम print करना चाह रहे तो यह है दोस्तो हमारा emulator का तरीका और इस तरीके से हम अपना program लिखेंगे और run करके देख सकते हैं उसके बाद आपने program को save करना है हमने दुबारा save app पे click किया और desktop पे मैं इसे save कर लेता हूं हमारा जो program है class चल रही है हमारी class number 08 इसको हम save कर लिए इसको मैं बंद कर देता हूं तो हम अपनी वापस इस program के उपर आ गए अब हमने यह तो देखा emulator के अंदर अब इसी program को हम लिखते हैं नेसिम के अंदर अब यहां पर नेसिम के अंदर लिखने के लिए आपको notepad की ज़रूरत पड़ेगी तो notepad जो है वो मैंने open कर लिया है अब इसके अंदर जो है हम अपना program लिखेंगे तो हम सबसे पहले वही comment and assembly लेंग्विज प्रोग्राम टो प्रिंट फिंगल करेक्टर करेक्टर अब दोस्तों मैंने जो आपको प्रोग्राम स्ट्रेक्चर बताया है वो emulator 808 fix के हवाले से बताया तो हम mostly चुंके emulator 808 fix का इस्तमाल करेंगे अपने program लिखने के लिए इसलिए मैंने आपको शुरू में उसका फिट्रेक्चर समझाए nefim बहुत कम यूज़ करेंगे तो यहां पे जो है nefim और emulator 808 fix का जो हमारा computer architecture है उनमें फर्क फिरफ यही है कि आप जो program से structure emulator के अंदर यूज़ करेंगे वो हम अपना nefim के अंदर नहीं करेंगे nefim के अंदर हम अपना direct program जो है वो लिखा करेंगे तो मतलब हमने जो उपर.model.stack.data.code ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे इन सारी चीज़ें को जो है हम इसके अंदर skip कर देंगे तो हम अपना direct code लिखेंगे उसके अंदर move dl, और यहां पे 65 लिख देता हूँ क्यूंके पहले मैंने आपको single character a pass करके दिखाया और यह हम अब as a f की code लिख र move a h,2 लिखा यह हमारी service routine हो गई और फिर हमने int लिखने के बाद और 21 h और उसके बाद फिर हम वही अपनी command जो है end में जिसमें हम register से बाहर आते हैं move a h,4 ch और फिर int 21 h यह हमने एक program लिखा अब इस program को हमने जो save करना है वो आपने file के उपर click करना है file के उपर click करने के बाद save पर click करना है और इसको आपने अपने e drive के अंदर जो folder बनाया था तो हम अपने fde drive पर जाएंगे यह nefm वाला folder पड़ा है तो यहाँ पर हम अपना class 8 और .afm यह जब आप नाम लिखने लगेंगे इस file का तो नाम जो है आपने लिखना है नाम लिखने के बाद .afm यह जरूर लिखना है ताके हमारे assembler को पता चल सके कि यह हमारी assembly की एक file है तो मैंने उसी folder nefm वाले के अं it और .afm लिखा अब मैं इसको save कर देता हूं save करने के बाद मैंने आपको बताया था कि हम जो nefm यूज करेंगे या mefm यूज करेंगे उसके लिए हम साथ dos box भी use करेंगे तो हम screen के उपर वापस जाते हैं desktop के उपर और dos box को open किया dos box को open करने के बाद हम जो है इसके अंदर वो अपना सारा जो हमने assembly की file बनाई और save किया है उस सारी जीवन को मैं run करके दिखाता हूं और आपको समझाता हूं कि कैसे nasim के थूँ आपने चलाना है अब यहां पे दे देंगी उस program को run करने के लिए उस program को object code के अंदर तब्दील करने के लिए उसको execute करने के लिए उसको edit करने के लिए तो यहां पर सारी command लेकिन emulator के अंदर खास बात यह है कि आप अपना program लिखे हैं और सिरफ run के button पर जाके मतलब वो आपको graphical user interface frame करता है तो इसलिए मैंने इस course के लिए जो है वो डास बाक्स और नैसिम की पजाय जो है वो एक ही software यूज किया है emulator 8086 उसके अंदर वो मैं आपको सारी चीज़ें सिखाऊंगा और हमारे जो mostly program होंगे जैसे मैंने आपको बताया कि वो भी हम उसी के अंदर करेंगे तो हम यहां पर सबसे पहले तो mount लिखेंगे क्योंकि हम उस drive को mount करना चाहा रही है हमने n लिखा n लिखने के बाद semicolon लगाया उसके बाद colon लगाया और उसके बाद हम उस drive का path देंगे e, e के अंदर हमारा nafm वाला folder पड़ा है और backslash लगा कि हम यहां पर लिखेंगे nafm, nafm, enter करेंगे तो यहां पर directory e, nafm, अब हम यहां पर जो है अपनी local drive n के अंदर जाफ एकते हैं तो n colon लिखेंगे, colon लगाने के बाद enter करेंगे तो हम देखें, v drive से अब n drive में आ गए हैं और यहां पर अगर हम डायर करके enter करते हैं तो हमें यहां पर वो फारी फाइले afda linker भी available है, edit वाली फाइल भी यह देखें, यह class 8 वाली फाइल भी हमें available है, तो हम अब यहां पर जो है अपनी इस program को सबसे पहले जो assembly language की है उसको object code भी बनाएंगे और उस से हम listing फाइल भी बनाएंगे और executable फाइल भी बनाएंगे, तो हम यहां पर command लिखेंगे nasm, nasm लिखने के बाद आप उस फाइ और class space डाइर आगया nasm, nasm और हमने लिखा class 8, 8 लिखने के बाद हमने कहा .asm, तो यह हम उस nasm को बता रहे हैं कि nasm, हमारी जो class 8 वाली फाइल है, asm वाली, assembly language वाली, उसकी एक output file generate करो, minus o डालेंगे, minus o का मतलब जो है, वो output file है, के इसकी एक output file generate करो, और जो output file आप generate करो, उसका जो नाम है, वो आना चाहिए class8.com, के आपकी जो output file generate करोगे, उसका नाम class8.com होना चाहिए, और उसकी एक listing file भी बनाओ, तो उसके लिखने हैं, minus l, के उसकी एक listing file बनाओ, और उस listing file का नाम होना चाहिए class8.lft अब ये जो हमने command लिखी है nasim फिर आपकी file का नाम .asm फिर –o फिर file का नाम .com –l और फिर आपकी file का नाम .lft इसका मतला भी यह है कि हम अपने assembler को बता रहे हैं कि आई assembler हमारी class8.asm वाली file को लो उस से –o output फाली file बनाओ जिसका नाम class8.com होना चाहिए और उसके साथ –l listing file बनाओ उसका listing file का नाम जो है वो class8.lft होना चाहिए इसके साथ ही मैं वो folder nasim भी open कर लेता हूँ ताके आप लोगों को clear जो है वो समझ आ जाए कि हम जो है basically क्या कर रहे हैं मैंने यह minimize किया सारी चीज़ों को माई computer open किया यहां पे जो है हम लोग e के अंदर चले जाते हैं और यहां पे यह हमारा nasim वाला folder है और यहां पे हमारी वो class8 वाली file आई है यहां पे यह आ रही है जब इसकी हम output file बनाएंगे और listing file बनाएंगे तो यहां पे देखें इसका 21 files है मैंने dosbox open किया और dosbox के उपर जो है मैं अब इस command को type करता हूँ बलके यहां पे dosbox इधर सामने रखते हैं और dosbox की यह वाली window और इसके अंदर हमने वो command लिखी हुई है जैसे ही मैं enter press करता हूँ तो यहां पे देखें हमारी file जो है 21 से 23 हो गई है और हमारी यहां पे देखें class 8 के साथ यह हमारी .com वाली file भी बन गई है और .listing वाली file भी बन गई है तो अब यहां पे हम जो है और different commands use करके मैं आपको इन files को run करके भी दिखाता हूँ अब हमारी जो सबसे पहले एक्जिक्यूट एबल file है उसको मैं एक्जिक्यूट करूँगा ताके हम देख सकें कि हमारी जो output है वो screen पर आ रही है या नहीं आ रही है तो यहां पे हमने class c l a f class 8.com लिखा यह हमारी जो है एक्जिक्यूट एबल file है इसको जो से ही मैंने enter किया तो यहां पे देखें आपके screen के उपर यह एक a लिखा हुआ print आ गया इसका मतलब यह है कि हमारा जो program है वो बिल्कुल ठीक जो है वो compile भी हो गया और run भी हो गया अब इसके अंदर हम कोई changes करना चाहते है उस file के अंदर तो आप वहां पे लिखेंगे edit edit लिखने के बाद हम उसकी lifting file को देख लेते है edit और file का name हमने जो है वो रखा है class 8.lft यह हमने अपनी of file का नाम रखा है lifting file का enter किया तो यहां पे देखें आपको वो एक lifting file जो हमने पूरे का पूरा code लिखा है वो यहां पे हमें नजर आ रहा है और आइंदा आने वाले किसी lecture के अंदर बें आप लोगों को समझाऊंगा भी कि यह जो इस file पे तो हमारा code नजर आ रहा है और इस file पर यह जो फारी चीवे नवद आ रही है वो क्या है लेकिन अभी यहां पे देख लें कि यह हमारी lifting file उपन गोई इसके बाद हम इसको जो है वो close करते हैं file पर click किया exit हमने कर दिया इसके बाद हम इसको अपने debugger के अंदर भी open करते हैं अपना class it or dot lft या dot com भी dot com हम लिखेंगे और enter करेंगे तो enter करने के बाद आपके सामने जो सक्रीन आएगी वो कुछ इस तरीके से है अब उपर देखें यहां पे आपके पास जो है कुछ register आपको नजर आ रही हैं जिसमें A, X, B, X, F, I और वो सारे register हैं उपर वाले portion के अंदर और उपर वाले portion के जहां पे register हैं registers के बाद जो है आपका नजर आ रहा है stack वाला area तो वो stack के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा था उसके बाद आपका बाकी का area नजर आ रहा है flags हैं और उपके नीचे भी आपको ये जो window नजर आ रही है वो green वाली ये भी आपका data area है और उपके साथ उपके उपर जो है वो आपको जो लिखा हुआ नजर आ रहा है वो आपका program है और उप program के अंदर हमारी फारी जीवे हैं ये वाला area देखें हमारे register का, ये stack का, ये flag का ये data window, ये भी data window और ये हमारा program है और ये जो है आपकी command line है यहाँ पे हम different commands लिखेंगे तो आने वाली class के अंदर हम इसके अंदर मजीद commands भी लिखना आपको सिखाऊंगा और आपको इसको run करके भी दिखाऊंगा, अभी for the time being आप फिरस इस debugger को देख लें, तो emulator यूज़ करने का साइदा ये है कि हमें इस तरह का कोई debugger भी open नहीं करना पड़ता, बलके वो साथ ही debugging भी करता है और अगर कोई error है तो वो हमें screen के उपर graphically दिखा देता है, इस dos box को मैं close कर दिया है और इसको भी close कर दिया है हम अपनी class की तरफ वापस आ गए हैं क्यूंके हमारे program दोनो run हो गए है, nasim के अंदर भी और हमारे emulator 8086 के उपर भी same यही तरीका जो हमारा nasim के उपर है, वो हमारा nasim का भी है, तो आप उस पे खुद देखें मैसिम के उपर run करके दोस्तों, यह थी हमारी आज की class, आज की class खतम करने से पहले, आपको जैसे मैंने बताया था शुरू में, अब वो वक्त आ गया है कि मैं आप लोगों को exercise भी देना शुरू करू तो आपने क्या करना है, आपने एक प्रोग्राम लिखना है write an assembly language program to print the first character of your name आपने अपने नाम का जो पहला character है, उसको print करना है let's suppose my name is Moshin, जैसे मेरा नाम Moshin है, तो I have print M on computer screen, तो मैं M print करूंगा, if your name is Raza, अगर आपका नाम Raza है, तो then you print R on computer screen, आपका जो भी नाम है, एहमद है, तो A type करेंगे, जफर है, तो Z type करेंगे computer screen के उपर आपका आना चाहिए, आपका प्रोग्राम ऐसा होना चाहिए, instruction है, use register where needed, जहां पे आपको registers की जरूरत पड़े, वहां पे आप register use करें, use service routine to print the screen, आपने service routines का इस्तमाल करना है, जहां पे जरूरत हो, use interrupt where needed, जहां पे interrupt की जरूरत है, वहां पे आप interrupt use करेंगे, और use comment in program where needed, और जहां पे आपको comments की जरूरत है, वो use करेंगे, और इस तरीके से आप अपनी exercise complete करेंगे, तो दोस्तों, यह थी हमारी आज की जितने भी classes होंगी, उनके अंदर हम assembly language का code लिखा करेंगे, और जहां पे कुछ theoretical work होगा, या definitions होगी, वो भी साथ पढ़ा करेंगे, दोस्तों, मुझे उमीद है, आपको assembly language programming की ये series तो संदा आएगी, और आप उससे यकिनन सीख भी रहे होंगे, दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं, तो आपने लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, और comments की फुरूत में अपना feedback दीजिए, और मेरा चैनल 24R7 Teachers Online subscribe कीजिए, ताके मेरी हर आने वाली वीडियो, हर आने वाले लेक्चर आप लोगों तक पहुंच सकें, और आप उफ़े सीख सकें, दोस्तों मिलते हैं अगली अफ़मली लेंग्विज programming की class में, उफ़कर तक के लिए मुझे इजावत दीजिए, थैंक वेरी मुझे दोफ्तो, आला हाफिव